इस एपिसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मुझसे जुड़ने के लिए और आज कई एपिसोड देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद तो आएए आप जरा क्रोनालोजी समझ लीजिए तो जब फार्म बिल्स को पहली बार पास किया गया था तब हमारे पंजाब के कई सारे फार्मर्स थे जो सड़कों पे उत रहे थे सड़कों को ब्लॉक कर रहे थे और गवर्मेंट से डिमांड करने लगे कि आप सारे के सारे जब ये बिल्कुल क्लियर हो गया कि गवर्मेंट इन बिल्स को वापस नहीं लेने वाली है और देश के अलग-अलग कोनों से किसान इन बिल्स को सपोर्ट कर रहे हैं धेश के सबसे बड़े-बड़े जो फार्म और अग्रिकल्टरल एकसपर्ट्स हैं वो इन लॉज को सप कोट कर रहे हैं तब फिर हमारे फार्मर्स ने सुप्रीम कोट से गोहार लगानी शुरू की कि भाईया सुप्रीम कोट आप आईए बीच में आप जरा दखल अंदाजी कीजिए और आप इन बिल्स को जरा कैंसल कीजिए और पहली बात मैं आप से पूछना चाहता हूं कि क्या इन कानूनों में सुप्रीम कोट को इनवाल्व होने की जरूरत है या नहीं आपको क्या लगता है नीचे कॉमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताईए और जब सुप्रीम कोट ने इमीडियेटली इंटर्फियर नहीं किया और इमीडियेटली बिल्स को कैंसल नहीं किया उ एक stay order लगा रहे हैं इन farm laws के पास होने पर further discussion के लिए और जैसे ही ये खबर आए कि सुप्रीम कोट stay order लगा रही है इन farm bills पे बिल्कुल अचानक रातो रात जो हमारी सुप्रीम कोट है वो मोदी के गोदी से उचल कर बिल्कुल only hope for democracy बन गई suddenness, the sheer suddenness of the move, the unexpected nature of the move, the unpredictability of the move हमारे prominent cartoonists से लेके, हमारे prominent cartoons तक सुप्रीम कोट की तारीफ करने लगे सुप्रीम कोट की बढ़ा ही करने लगे prominent politicians भी आकर सुप्रीम कोट की खुब तारीफ करने लगे कि वो इस हंदुत्वा supremacist government से लड़ रहे हैं तो बिलकुल अचानक से मामला चेंज हो गया लेकिन अभी भी इस कहानी में कुछ twists and turns बचे हुए हैं तो सुप्रीम कोट ने अनाउंस किया कि सुप्रीम कोट एक चार member की committee create करने वाली है जो कि Modi government और farmers के breach में negotiation करेगी लेकिन इस committee के चारो members जो है वो चारो इन bills को historically सपोर्ट करते हुए हैं फिर से बदल गया मामला फिर से सुप्रीम कोट एक fascism से लड़ती ही organization से change होकर वापस Modi की गोदी में चलीगी बड़े-बड़े हमारे बुद्धी जीवी वापस सुप्रीम कोट को गालिया देने लगे farmers union ने तो यहां तक announce किया कि वो committee से बात तक करने नहीं जाएंगे हमारे देश के सबसे बड़े इच्छाधारी प्रोटेस्टर योगेंदर सिंस योगेंदर सिंस जो की सुप्रीम कोट कितनी तारीव कर रहे थे कुछ घंटे पहले वो आप कह रहे हैं कि भई सुप्रीम कोट ने तो बिलको सरकारी committee लगा दी है कई और prominent intellectuals थे जो बहुत दुखी थे कि सुप्रीम कोट ने ये क्या कर दिया तो पहले तो आप मुझे ये बताईए कि आपका favorite meltdown नीचे comment section में कौन सा था और दूसरी बात कि भई हम meltdown को तो enjoy कर रहे हैं लेकिन इस meltdown को enjoy करने के साथ साथ एक यहाँ पर बहुत important question भी निकल कर आता है जो question हमारे बुद्धी जी भी तो पूछने नी वाले don't worry तो ये सवाल हमें पूछना पड़ेगा और सुप्रीम कोट का ये काफी लंबा track record है इस तरह से judicial activism करने का, judicial overreach करने का I think the heart of judging, the core of judging is that it's an expression of yourself I think if you really ask me what the, what I've learned in the last 20 years is that it's a form of self-expression about what you consider to be a just society बाइसाब ये किस लाइन में आगे हाँ कि government हमें नहीं बताएगी लेकिन supreme court हमें बताएगी कि हमें शादियों में खाना कितना खाना चाहिए कि भाई हमें पटाखे कितने समय से कितने समय तक फोड़ने चाहिए तो supreme court के judges को judge भी बनना है, prime minister भी बनना है और police भी बनना है कि भी देश में जो भी होगा वो हमारी permission से होगा बिना हमारी permission के हम कुछ नहीं होने देंगे और आप देखिए कि कई supreme court के decisions में कहा गया है कि supreme court इस तरह के काम नहीं कर सकती है इन सभी cases में कहा गया है कि अगर judges, legislative और executive के functions में दखल अंदाजी करने की कोशिश करते हैं तो ये बिलकुल unconstitutional है ये functions state के दूसरे organs के functions है इन functions में दखल अंदाजी करना separation of powers के principle का violation करता है लेकिन इस case में unfortunately courts ने बिलकुल यही किया है अगर कोई कानून देखिए unconstitutional है तो courts के पास बिलकुल ये option है कि उस कानून को null and void declare करते लेकिन courts ने ये नहीं किया है courts ने ये नहीं कहा है कि ये कानून unconstitutional है courts ने सिरफ temporary stay लगाया है और इस temporary stay लगाने का court ने reason ये दिया है कि farmers की feelings hurt हुई है अब ये क्या logic है भाई? आपने Indian Penal Court के section 377 को हटाया आपने homosexuality को decriminalize किया अब कल को अगर कुछ Muslim और Christian groups आकर बोलते हैं कि homosexuality को decriminalize करने से हमारी feelings hurt हो रही है तो क्या आप कल को section 377 वापस ले आओगे? जनता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बात है किसी के गले नहीं उतरती लोग मजाग उडाते है दिखिए इस government के पास जनता का जनादेश है और इस जनता का जनादेश को मद्दे नजर रखते हुए government ने ये कानूनों को पास किया है जब तक ये कानून explicitly unconstitutional नहीं है तब तक courts का इन कानूनों में कोई रोल नहीं बनता है और उसके उपर से courts government को accountable रखने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन courts की accountability का क्या? Indian judiciary दुनिया की इकलोती judiciary है जिसमें higher judges को judiciary खुद appoint करती है ये system दुनिया में और कहीं भी नहीं है तो जितने भी senior judge हैं उनको senior judge खुद appoint करते हैं और यहां तक कि जब parliament ने National Judicial Appointment Commission Act 2014 पास किया था जिससे की एक independent commission create होता जो और transparency के साथ judges को appoint करता उस act को हमारी प्यारी judiciary ने strike down कर दिया के नहीं भईया हमको appointment process में transparency नहीं चाहिए government के काम में हमको accountability चाहिए लेकिन हमारे काम में accountability की कोई जरुवत नहीं है और देखिए finally जो supreme court ने अपनी दखल अंदाजी के साथ और ये stay order लगाने के साथ किया है ये एक बहुत ही dangerous example set करता है ये लोगों को जनता को ये message देता है कि अगर आपको कोई कानून नहीं पसंद है तो अगर आप illegally सड़कों को block करें अगर आप illegal काम करें तो courts आके आपको support करेंगे तो ये basically एक तरह से गुंडा राज को बढ़ावा देना हुआ सुप्रीम कोट को illegal activities को इस तरह से support और reward नहीं करना चाहिए और देखे मुझे ये लगता भी है कि सुप्रीम कोट को लगता है कि ये stay order डाल कर उन्होंने कुछ गलत काम किया है क्योंकि अब सुप्रीम कोट के ओपर बहुत सारी scrutiny आएगी सुप्रीम कोट ने जिस तरह से judicial overreach किया है और जिस तरह से सुप्रीम को judicial activism कर रही है उसके ओपर बहुत सारी scrutiny आएगी किस तरह से हमारी judiciary में senior judges को appoint किया जाता है उसके ओपर भी बहुत सारे सवाल उठेंगे और जिस तरह से सुप्रीम कोट illegal behavior को reward कर रही है उसके ओपर भी सवाल उठेंगे तो इसलिए government ने एक ऐसी committee create की है जिसके चारो members bills को support करते हैं क्योंकि देखिए सुप्रीम कोट को पता है कि भाईया कानून तो पास होंगे ही कानून unconstitutional नहीं है अगर unconstitutional होते तो सुप्रीम कोट यह कह दिया होता तो इसलिए उन्होंने यह committee create कर दी है कि भाईया कानून तो पास हो जाएंगे लेकिन जनता की गालिया committee को पढ़ेंगी और जनता हमको hero की तरह देखीगी क्योंकि भाईया देखिए हमने तो इन bills को रोकने की कोशिश की हमने तो committee बनाएं लेकिन committee ने bill pass कर दिया तो हम क्या करें देखिए this is a very bad example of judicial overreach और जनता के दिमाग में पब्लिक के दिमाग में यह doubts create करेगा on the nature of the separation of powers and the basic structure of the constitution तो आज के day and age में judiciary की accountability बहुत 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 जरूरी है और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आप agree करते हैं मुझसे कि जो supreme court ने किया है यह stay order डाल के this is an example of judicial overreach आप agree करते हैं या disagree करते हैं नीचे comment section में मुझे जरूर बताए अगर आपको आज के episode पसंद आयो तो please आज के episode को एक like दें एक thumbs up दें इससे मेरी बहुत मदद होती है इससे show की बहुत मदद होती है अगर आपने अभी तक शाम शर्मा शो का merch store check out नहीं किया है तो जाईए भाई चेक आउट कीजिए और अगर आप शाम शर्मा शो के patron बनते हैं तो हर एक patron को merch store पे 100 रुपीज आफ मिलेंगे तो 2021 बहुत अच्छा साल है शाम शर्मा शो का patron बनने के लिए और अगर आपको आज के एपिसोड पसंद आया हो अगर आपको शाम शर्मा शो पसंद है लेकिन आपने फिर भी अभी तक subscribe नहीं किया है अरे भी यह तो क्या कर रहे हैं क्लिक करो इतना प्यारा सा बटन है subscribe करो bell icon को दवाना बिल्कुल नियुक्त भूलना और हाँ हमारे यहां और यहां और भी एपिसोड है इनको भी जाकर देखिए आपको ज़रूर पसंद आएंगे मैं आपको अगले एपिसोड में मिलूँगा और तब तक सोस्त रहें सुखी रहें और फिर मिलेंगे